मुझे दो ताइप्स की कोटिंग्स होती है एक होगी हमारा टफलां कोटिंग एंदे सेकंड फ़ान äंद बन इस थरी दो स्क्राइमीं कोटिंग्स जो म county में मार्केट में कि चछा गरता था हुमारे पास जो है के दे लॉन स्ड फ्यरामिक प्लस इसका एक एड़ान्स वाजन और और एंप्रडेक्शन फिल जो की एक्स्ट्रीम लेवल पर स्क्राच रिस्टेंट होता है अच्छोर में सिरामिक कोटिंग जो है वो एक तरह का पर्मानेन प्रोटेक्शन है जो कि पेंट को लॉंग टम के लिए प्रोटेक्ट करता है ठीक है पहले भी कुछ सॉलुशन हुआ करते थे मार्केट में पेंट को बचाने के लिए बट वो टेंपरेरी हुआ करते थे इन फ्यूचर जितने भी इन्वार्मेंटर एफेक्स होना है लाइक पॉलुशन, स्क्राचेस और बाकी जितनी भी चीज़े होना है वो उस कोटिंग की अपल लेयर पे होना है ठीक है, लाइक जैसे हमारे मोवाइल के जो हमने इस्क्राचेस लगा है उसके उपर होना है डारेक्ली पेंट तक वो सारे स्क्राचेस पहुच नहीं पाते है जिसकी वज़े से क्या होता है कि वन यर हम लोग इसके साथ में एक मेंटनेस फ्री देते हैं जिसमें हम लोग उस पेंट कोटिंग के उपर आने वाले जितने भी स्क्राचेस हैं उनको रिमूव कर देते हैं तो कोटिंग के उपर से उन इस्क्राचेस को अटाना इजी है एस कंपेर टू डारेक्ली पेंट क्योंकि अगर मैं paint को बार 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 रिस्टोर करूँगा तो obviously वहाँ पर paint की thickness को मैं कम करता चला जाऊँगा Mr. Kramik जो 2017 से हमने स्टार्ट किया था So basically हम मैं और बाकी detailers में अगर इंद और में बात करूँ तो यह differences है क्योंकि हमारे पास मैं existing autumn oil experience है in service sector तो हम यह जानते हैं कि vehicle पे paint की quality कौन सी है और किस तरीके की है लाइक अगर मैं बात करूँ तो अलग-अलग quality के paints होते हैं लाइक अगर मैं premium segment में जाता हूँ और Mercedes, Jaguar इन में जाता हूँ तब वहाँ paint की quality अलग है और mass segment के अगर vehicle में जाता हूँ तो वहाँ पर paint की quality अलग है हम decide करते हैं कि कौन सी vehicle पे किस level of defects हैं और फिर उसके उपर उसका solution देते हैं So firstly, ceramic process में हम लोग पेले paint को restore करते हैं paint restore करना इसका means यह हो गया है कि हम लोग paint का जो actual maximum gloss है उस maximum gloss को बहार लाते हैं जैसा कि company ने paint करके दिया है अभी यह paint हम देख रहे हैं यह company paint नहीं है actual quality company paint यह नहीं है तो firstly हम लोग पहले paint को restore करेंगे उसका maximum gloss तक लाएंगे then उसके ceramic coat करके उसको permanently bond कर देंगे ceramic coat के साथ Mr. Ceramic के साथ में खास बात यह है कि हमको 10 साल का almost experience है service sector में technical background से हमारी पूरी टीम है हम लोग जानते हैं कि किस तरह के से work perform करना है कितना time यह लेगा और किस तरीके से result इसके आने वाले है कुछ scratches यह बाकी चीजों के बारे में हम जितना deeply जानते हैं कस्तमों को पहले ही guide करते हैं कि सरी scratch को अपन यह solution की तरह हटा सकते हैं या नहीं हटा सकते हैं तो exactly हम यह पहले बताते हैं that's why यहां पर customer dissatisfaction कम होता है अगर हम customer को हर चीज ट्रांस्परेंट रखते हैं कमार्केट में मित है कि हमने नहीं गारी परचेस की है जो manufacturer वो पींड के उपर हमको वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं तो वाइशुड वी गो फोर दो स्रामिक कोटिंग और प्रोटेक्शन अगर हम आपको जवाब दू सीधे तरीके से तो आप नया मोईल परचेस करते हैं तो उस पर स्क्रिंगाट क्यों लगवाते हैं या बॉडी कोवर क्यों परचेस करते हैं क्योंकि आप उसको नया रखना चाहते हैं कुद भी बोलते हैं मैनुफेक्शरर उस एडवांस लेवल तक पेंट को ले गए हैं कि अगले आने वाले 10-15 साल भी इन कार्स के पेंट को कुछ भी नहीं होना है बट उन्होंने तहीं भी अपनी वारंटी टंसन कंडिशन में यह नहीं डिफाइन किया हुआ है कि पेंट का कलर डलनेस नहीं होगा या फिर उसमें आएंगे या फिर कोई एक्सटरनल इंपेक्ट होगा या भार कोई पथल ले के कोई चावी लेके स्क्रैच मार देता है तो नहीं आएगा यह मैनुफेक्शर ने अपनी वारंटी में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है So that's why, ऐसे जितने भी external sources हैं, जिनकी वज़े से paint को नुकसान होता है, उनसे बचाने के लिए ही हम लोग coating का यूज़ करते हैं So Mr. Ceramic पे जो coating range start होती है, वो 6.999 रूपीज से start होती है with 1 year of warranty And it goes up to 80,000 रूपीज So ये totally depend करता है कि कितने warranty का product customer ले रहे हैं, क्योंकि 1 year से लेके 9 years की warranty तक कि हमारे पास में product range है ceramic में ही So ये totally depend करता है customer पे कि वो कौन सा product चूज़ करता है, क्योंकि जैसे जैसे हम उपर warranty में जाते चले जा रहे हैं वैसे वैसे coating की thickness भी enhance होती चले जा रही है है और उसके effects भी change होते चले जा रहे है दूसरा हमारे पास में कुछ products ऐसे हैं जिन products में हमारी monopoly है, है ना, market में बहुत से जगे हमने ये चीज़ देखी है कि कुछ हमारे competitors हैं वो ये claim करते कि हमारे पास भी ये product है, but actual में ऐसा नहीं है क्योंकि जिस company के साथ हम लोग काम करते हैं, वो UK based company है, वो अकेली world की पहली company जिसना first 10H hardness quote को develop किया था ठीक है, उस 10H hardness quote और उस company के साथ में हमारा पुरे MP में tie-up है, तो that's why ये possibility है ही नहीं कि वो कहीं और available होगा तो इस 10H कोटिंग के नाम पर भी customer को बहुत सी जगे पर cheat किया जा रहा है, और उससे unnecessary पैसा वसूला जा रहा है मेरा रिक्वेस्ट है कार और से कि अपनी कार की पूरी तरीकी से care करें, उसको प्रोटेक करें, आधर आप ceramik चूज करते हैं या कोई और solution चूज करते हैं, बढ़ अपनी कार को प्रोटेक्ट करें, ताकि वो long term वैसी ही maintain रहे ठीक है, क्योंकि जब एक maintained car, जिसका pain maintained है, glossier है, वो जब भी हम सलक पर देखते हैं, तो हमको attract करती है, वो हमारी personality को reflect करती है, कि हमारी खुद की personality कैसी है, तो मैं request करना चाहूँगा, कार होना से, कि एक बाए Mr. Saramik visit करें, और free demo ले और feel करें, कि exactly आपको proper solutions, आपकी जितने भी doubts हो, वो यहाँ पर हम लोग clear करेंगे, साहे वो quoting से related हो, technical background से related हो, कार से related भी आपको कोई query हो, कि मुझे कार चूज करना चाहिए, क्या लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए, या आप कोई और service assistance भी हम से चाहते हैं, like insurance claim में आपको गहीं दिक्कत आ रही है, dealer end से कुछ दिक्कत आ रही है, तो आप to be frank, हमारे expertise का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम लोग available है 24-7 for your assistance, so आप आएं, visit करें और freedom हो ले हैं, करें कर दो अक्या है?